हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय कुमार साहनी और आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे इस YouTube channel Sahani construction में। तो आज की वीडियो में फ्रेंड डिस्कस करने वाले how to calculate compressive strength of concrete cube के बारे में, ठीक है ना। हम प्रॉपर डिटेल में बात करेंगे किस तरीके से क्यूब को फील करना है, क्यूब को फील करते समय किन किन बातों का आपको खास ध्यान रखना है, किस तरीके से Compressive Strength क्यूब का निकालना है, ठीक है ना, और कितने दिनों के लिए जो इसे seven days after twenty eight days पे किस तरीके से इसका स्ट्रेंथ चेक करेंगे, और साथ ही देखेंगे अकॉर्डिंग टू IS code कि ये क्यूब हमारा पास हुआ या फिर फेल हुआ। तो प्लीज़ वीडियो को बड़े ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए ताकि सभी चीज़ें आपको सही तरीके से पता लग सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, सबसे पहले आप जो भी ग्रेड ऑफ कंक्रीट यूज़ कर रहे हैं, चाहे एम ट्वेंटी है, एम थर्टी एम थर्टी है या एम ट्वेंटी फाइव है, ठीक है ना। उसके लिए जो आप जो क्यूब मोल्ड यूज़ करेंगे वो हमारे पास उसका साइज होता है एक सौ पचास एम एम बाई एक सौ पचास एम एम बाई एक सौ पचास एम, यानी कि लेंथ भी उसकी एक सौ पचास एम एम, विड्थ भी एक सौ पचास एम एम और उसकी हाइट भी एक सौ पचास एम एम, ठीक है। जो भी ग्रेड ऑफ कंक्रीट यूज़ कर रहे हैं, मान के चलिए आप M thirty grade of concrete use कर रहे हैं, ठीक है ना। तो उसको यदि आप क्यूब, क्यूब में फिल करेंगे तो फील करते, करने से पहले कुछ जो खास बात आपको ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना है कि क्यूब जो है प्रॉपर तरीके से उसके जो नट्स एंड बोल्ट हैं वो प्रॉपर तरीके से टाइट होने चाहिए। दूसरा, उसमें जो ऑयल जो है प्रॉपर तरीके से उसके इनर सरफेस पे ऑयलिंग प्रॉपर तरीके से होनी चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ताकि क्यूब आपका प्रॉपर आए, उसके कॉर्नर वगैरह जो ब्रेक ना हो। सेकंड पॉइंट है, क्यूब आपको तीन लेयर में फील करना है, पचास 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 एम एम का, ठीक है ना। पहला लेयर पचास एम एम का, देन सेकंड लेयर पचास एम एम का, देन थर्ड लेयर पचास एम एम का। एक बार में आपको क्यूब नहीं फिल करना है, तीन लेयर में आपको क्यूब को फिल करना है। और जैसे मान के चलिए फर्स्ट लेयर आपने पचास एम एम क्यूब को फिल कर लिया, देन आपको टैम्पिंग रॉड की हेल्प से थर्टी फाइव टाइम आपको स्टॉक देना है कंक्रीट के ऊपर, ठीक है ना। और कई बार इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो टैम्पिंग रॉड है उसका कितना डाया होता है और उसकी कितनी लेंथ होती है। तो आपको याद रखना है टैम्पिंग रॉड की जो डाया होती है वो होती है हमारे पास सोलह एम एम और जो उसकी लेंथ होती है वो हमारे पास छः सौ एम एम होती है, ठीक है ना। जब आपका कंक्रीट क्यूब फिल हो जाए देन उसके बाद आपको उसके ऊपर प्रॉपर तरीके से डेट, उसका ग्रेड ऑफ कंक्रीट और कौन से लोकेशन का वो क्यूब है, जैसे कॉलम है तो कॉलम, बीम है तो बीम, या व्हाटएवर जो भी है, ठीक है ना, उसका डेट, ग्रेड ऑफ कंक्रीट और उस पर जो है लोकेशन मार्किंग करना होगा क्यूब के ऊपर। और ठीक चौबीस घंटे के लिए उसे छोड़ना होगा ड्राई करने के लिए। आफ्टर ट्वेंटी फोर आवर्स उस क्यूब के क्यूब को जो है आपको मोल्ड से ओपन करना है, ठीक है ना। क्यूब के नट बोल्ट को खोल के उसको ओपन करना है, ठीक है ना। और चौबीस घंटे के बाद उसको जो है पानी में, किसी भी बकेट में, बाल्टी में या फिर आपका क्यूब टैंक बना हुआ है तो क्यूब टैंक में उस क्यूब को चौबीस घंटे के बाद आपको उसको डाल देना है, ठीक है ना। और जब आप क्यूब को जो है टैंक में डालते हैं तो आपको खास ध्यान ये रखना है, जो जो भी टैंक में जो आपका पानी है उसका टेम्परेचर 27 डिग्री से लेकर 30 डिग्री के बीच बीच में होना चाहिए, ठीक है ना, इससे ऊपर नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। नेक्स्ट हमारे पास है कि आपको जब क्यूब डाल दिए बकेट में या फिर जो है क्यूब टैंक में, तो हर एक सेवन डेज के बाद आपको जो है उसका जो है पानी आपको प्रॉपर तरीके से चेंज करना होगा, ठीक है ना। और साथ ही आपको ये ध्यान रखना उस पानी में किसी तरीके कोई भी केमिकल यूज़ नहीं करना है, नीट एंड क्लीन हमारा वो पानी होना चाहिए, ठीक है ना। और जब जब जो जब सात दिन हो जाता है या चौदह दिन हो, जब जब भी आपको टेस्ट करना है आफ्टर सेवन डेज या फिर आफ्टर ट्वेंटी एट डेज, है ना, देन उसको आप उस उस डेट में आपको क्यूब को निकाल सकते हैं और उसको ड्राई करने के बाद उसको आप टेस्टिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए जानते हैं कि किस तरीके से हम क्यूब का टेस्ट करते हैं। और क्यूब का टेस्ट करने से पहले हम थोड़ा सा यहाँ पर एक आपको सैंपल बता देते हैं कि कितने कंक्रीट के लिए कितना सैंपल आपको क्यूब रिक्वायर होता है, ठीक है ना। Number of sample required for concrete. यदि आपका कंक्रीट आप यूज़ कर रहे हैं एक क्यूबिक मीटर से लेकर पाँच क्यूबिक मीटर, ठीक है ना, यानी कि जो भी है पाँच क्यूबिक मीटर तक यदि आप क्यूब कंक्रीट यूज़ कर रहे हैं तो आपको एक नंबर ऑफ सैंपल फिल करने की जरूरत है। यहाँ पर मैं एक नंबर ऑफ सैंपल बोल रहा हूँ, इसका मतलब मैं छः क्यूब की बात कर रहा हूँ, क्योंकि एक नंबर ऑफ सैंपल में छः क्यूब होता है। देन नेक्स्ट हमारे पास यदि आपका छः क्यूबिक मीटर से लेकर पंद्रह क्यूबिक मीटर तक यदि कंक्रीट रिक्वायर्ड है, देन आपको दो नंबर ऑफ सैंपल आपको फिल करना पड़ेगा, यानी आपको बारह क्यूब फिल करना पड़ेगा। यदि आपको सोलह क्यूबिक मीटर से लेकर तीस क्यूबिक मीटर की आपकी कंक्रीट है, देन आपको तीन नंबर ऑफ सैंपल भरना पड़ेगा, यानी कि अठारह क्यूब आपको भरना पड़ेगा। यदि आपके पास इकतीस क्यूबिक मीटर से लेकर पचास क्यूबिक मीटर के बीच में कंक्रीट है, देन आपको चार नंबर ऑफ सैंपल भरना पड़ेगा, यानी कि आपको चौबीस क्यूब आपको फिलअप करना पड़ेगा। यदि more than पचास क्यूबिक मीटर, देन आपको क्या करना पड़ेगा, चार सैंपल तो भरना ही पड़ेगा, साथ में आपको जो है हर एक पचास क्यूबिक मीटर के बाद, यानी कि जब सौ क्यूबिक मीटर यदि आता है तो आपको एक सैंपल आपको ऐड करते हैं, डेढ़ सौ आएगा फिर दो सैंपल, दो सौ आएगा तो तीन सैंपल, ठीक है ना। चार नंबर के साथ आपको उसको ऐड करते हुए निकल जाना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको जो है नंबर ऑफ क्यूब आपको कंस्ट्रक्शन साइट पे फिलअप करना होता है, ठीक है ना। अब हम देखते हैं कि Compressive Strength किस तरीके से हम निकाल लेते हैं। Compressive Strength का फार्मूला जो होता है सिंपल लोड अपॉन में एरिया होता है। जो भी लोड हम कंप्रेसिव सीटीएम मशीन के थ्रू जो क्यूब पे डालते हैं, जितना भी किलो न्यूटन आता है डिवाइड बाई उसको हमको एरिया करना होता है। फॉर एग्जांपल के तौर पे मैं मान लेता हूँ कि मेरे पास ग्रेड ऑफ कंक्रीट है एम थर्टी और मैं टेस्ट करने जा रहा हूँ आफ्टर सेवन डेज, यानी कि सेवन डेज क्यूरिंग करने के बाद उसको जो है प्रॉपर तरीके से मैं अब जो है टेस्ट करने जा रहा हूँ। तो मैं एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ, मैं उस क्यूब को टेस्ट कर रहा हूँ, देन मेरा लोड जो आ रहा है वो 600 किलो न्यूटन आ रहा है, ठीक है ना। एरिया आप सिंपल निकाल सकते हैं क्यूब का लेंथ इंटू में विड्थ 150 एम एम इंटू में 150 एम एम। Then ये आपका एरिया आ रहा है बाईस पाँच सौ एम एम स्क्वायर, ये आपका एरिया आ गया। Then आपको निकालना है compressive strength of cube. Then आपको मैंने फॉर्मूला बताया था क्या होता है, लोड अपॉन में एरिया। लोड आपका 600 किलो न्यूटन आ गया, एरिया आपका बाईस पाँच सौ एम एम स्क्वायर आ गया, ठीक है ना। तो यहाँ से आप देखिए यहाँ पर जो किलो न्यूटन था आप इसको न्यूटन में कन्वर्ट कर सकते हैं, 600 इंटू में हज़ार न्यूटन डिवाइड बाई बाईस पाँच सौ, ठीक है ना। तो ये मैं सिंगल एक क्यूब का मैं कैलकुलेट करके बता रहा हूँ। उसी तरीके से आप जो है यदि आप चार सैंपल है तो चारों सैंपल का आप जो है क्यूब का स्ट्रेंथ निकाल के then उसका एवरेज निकालेंगे, राइट। ये तो मैं यहाँ पर आपको सिंगल एक क्यूब का निकाल के बता रहा हूँ, ठीक है ना। उसको यदि कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका निकल के आता है हमारे पास twenty six point six six newton पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। आपको चेक देखना है कि क्यूब पास हुआ या फिर हमारा फेल हुआ। तो स्ट्रेंथ जो क्यूब ऑक्यूपाई करता है आफ्टर वन डे, एक दिन के बाद क्यूब हमारा सिक्सटीन परसेंट स्ट्रेंथ को ऑक्यूपाई कर लेता है, after three days forty percent, after seven days sixty five percent, then after forty days, fourteen days nineteen percent, then after twenty eight days जो है नाइन्टी नाइन परसेंट हमारा जो है क्यूब स्ट्रेंथ को ऑक्यूपाई कर लेता है, ठीक है ना। अब हम यहाँ पर टेस्ट कर रहे हैं, देखना है पास है या फेल है। तो आफ्टर सेवन डेज क्या करना है आपको, सिंपली एम थर्टी ग्रेड है तो एम थर्टी और सेवन डेज के बाद आपको पता है सिक्सटी फाइव परसेंट जो है ये हमारा स्ट्रेंथ ऑक्यूपाई कर लेता है, यानी sixty five divide by hundred. तो ये सॉल्व करके आ रहा है nineteen point five approximate twenty newton पर एम एम स्क्वायर। और हमने जो है आप स्ट्रेंथ निकाला था अपने क्यूब का, वो आया था twenty six point six six newton पर एम एम स्क्वायर, जो कि एज पर नॉर्म्स हमारा कहता है कि twenty newton पर एम एम स्क्वायर आना चाहिए, बट हमारा आ रहा है twenty six point six six newton पर स्क्वायर, newton पर एम एम स्क्वायर। Then इससे हमें कह सकते हैं हमारा जो क्यूब है वो प्रॉपर ठीक है और ये हमारा क्यूब पास है। तो आज की वीडियो के अपडेट फ्रेंड्स इतना ही था। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।